हेलो PicoWorkers, तो कैसे हैं आप सब लोग। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि T four plus S C O plus promote content plus engage one X इस जॉब के अंदर जो coupon code find करना है वो किस तरह आपने find करना है। बहुत से दोस्त कमेंट सेक्शन में बता रहे थे कि भाई coupon code वाली जॉब कर कर दिखाएं। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा coupon code किस जगह के ऊपर पड़ा हुआ है और कैसे आपने find करना है। आज की वीडियो में आपको डिटेल के साथ बताऊंगा। तो एम्प्लॉयर का नाम आप देख रहे हैं, कुछ इस तरह का एम्प्लॉयर का नाम है। तो अब हम जो है वीडियो की तरफ चलते हैं बगैर टाइम को ज़ाया करते हुए। तो यहाँ पर सिंपली जो स्टेप नंबर वन के अंदर हमें कहा गया है गो टू, और हमें एक लिंक दिया गया है। इस लिंक को हमने कॉपी करना है और न्यू टैब के अंदर इसको सर्च कर लेना है। तो सिंपली यहाँ से हम लिंक को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हमारे पास कुछ इस तरह की वेबसाइट आ जाएगी। अब हमने स्टेप नंबर टू वाले लिंक को कॉपी करते हैं और इसे हम ओपरा मिनी के अंदर ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर सिंपली इसको उस लिंक को पेस्ट करते हैं। पेस्ट करने के बाद सर्च करते हैं। सर्च करने के बाद हमारे पास जो वेबसाइट है वो आप अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। जहाँ जहाँ रेड टिक लगा हुआ है वो वाली वेबसाइट हम ओपन कर सकते हैं। उस वेबसाइट के थ्रू हमने coupon code find करना है। तो W W dot tech for cancer dot com website है, उसके ऊपर हमने जाना है। तो यहाँ पर सिंपली जो है स्टेप नंबर टू का हमें पता लग गया कि कौन सी वेबसाइट के ऊपर जाना है। और उसके बाद स्टेप नंबर तीन के अंदर इन्होंने कहा कि दस पोस्टें हमने विजिट करनी है। और उसके बाद इन्होंने हमें एक लिंक दिया हुआ है जिसके अंदर इन्होंने कहा कि जो code है वो कुछ इस तरह का coupon code इस तरह का हमें देखने को मिलेगा, किसके अंदर, आर्टिकल के लास्ट में। ठीक है, स्टेप नंबर तीन के अंदर इन्होंने कहा है कि जो code है वो आपको लास्ट के अंदर देखने को मिलेगा आर्टिकल के। तो यहाँ पर वेबसाइट कुछ इस तरह की है, W W dot tech for cancer dot com. तो यहाँ पर अब हम चलते हैं वेबसाइट की तरफ और वेबसाइट को ओपन करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले नंबर पर जो वेबसाइट है वो ही है W W dot cancer dot com. तो यहाँ पर ये आर्टिकल निकल आया है। अब इसमें से हमने दस पोस्टें विजिट करनी है। दस पोस्टों में से जो code है, जो coupon code है वो होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो पहली दस पोस्टों के अंदर हमें coupon code देखने को नहीं मिलता। मैंने एक एक करके सारी विज़िट की हैं, लेकिन अभी तक जो है code मुझे नहीं देखने को मिला। उसके बाद मैं जैसे ही तेरहवीं अलेवन पोस्ट के ऊपर गया हूँ उसमें भी देखने को भी नहीं मिला। अब आपने code किस तरह find करना है, मैंने सारी पोस्टें देखी हैं, आपको पोस्टें देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्ट पेज नंबर फोर के ऊपर जाएं। पेज नंबर फोर के ऊपर जो पहली यानी कि जो आर्टिकल है पेज नंबर फोर के ऊपर चार आपको आर्टिकल देखने को मिलेंगे। उनमें से जो पहला, दूसरा और तीसरे में से आपको आर्टिकल के अंदर जो है coupon code मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सारी पोस्टें एक एक करके विज़िट की हैं। मैं इस वजह से आपको नहीं दिखा रहा क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएंगी। बारह से तेरह पोस्टें मैंने विज़िट की हैं अच्छी तरह। लेकिन आपने क्या करना है, आपने पेज नंबर फोर के ऊपर जाना है, जो मैं अभी आपको कर कर दिखा रहा हूँ। ये नीचे आपको पेज शो हो रहे हैं, पेज वन टू थ्री और पेज फोर के ऊपर आपने जाना है।
जाकर वहाँ से फर्स्ट लिंक को, फर्स्ट आर्टिकल को ओपन करना, उसके अंदर आपको code देखने को मिल जाएगा, जो भी आपको करके भी दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मैं पेज नंबर तीन का लास्ट आर्टिकल विजिट कर रहा हूँ। अब मैं पेज नंबर फोर के ऊपर चला गया हूँ। पेज नंबर फोर के जैसे ही मैं पहला आर्टिकल ओपन करता हूँ तो यहाँ पर आपको जो coupon code है वो देखने को मिल जाएगा लास्ट में, आर्टिकल के लास्ट में। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड चल रहे हैं। तो इसी तरह आपने करना है, लेकिन यहाँ पर ये पक्का नहीं है कि हर दफ़ा code हमें जो है इसी पोस्ट के अंदर ही देखने को मिलेगा। लेकिन अगर जो code है वो किसी और पोस्ट के अंदर चला गया तो वो भी मैं आपको मज़ीद बताता रहूँगा साथ साथ में। लेकिन जो अभी code है वो हमें पेज नंबर फोर के फर्स्ट आर्टिकल के अंदर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे हैं। तो coupon code आपको पता लग गया कहाँ मिल रहा है, पेज नंबर फोर के फर्स्ट आर्टिकल के अंदर। तो यहाँ से हम सिंपली code का वेट करते हैं और जैसे ही code आता है हम उसे कॉपी करके प्रूफ के अंदर डाल देते हैं। बाकी जो चीज़ें हैं वो आपको पता है, इजी है, जिसके अंदर हमने आर्टिकल देना है, आर्टिकल का लिंक देना है, लिंक देने के बाद विजिट ऐड के लिंक देने हैं, वो सारी चीज़ें आपको पता है अगर आप marketing की जॉब करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं code आ चुका है। code को हम कॉपी करते हैं, कॉपी करने के बाद प्रूफ के अंदर सबमिट कर देते हैं। तो यहाँ पर उसके बाद जो हमें नेक्स्ट चीज़ें देखने को मिल रही हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं code मैंने पेस्ट कर दिया है यहाँ पर। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रूफ नंबर वन के अंदर आप देख रहे हैं last one website U R L you visited, किसी भी वेबसाइट का आपने लिंक दे देना है स्टेप नंबर वन में जो आपने लास्ट में विजिट की है। स्टेप नंबर टू का आपको पता लग गया coupon code किस तरह आपने find करना है। स्टेप नंबर तीन के अंदर आप देख रहे हैं फर्स्ट एडवर्टाइजमेंट का पेज देना है और स्टेप नंबर फोर के अंदर आप देख रहे हैं the U R L of the second article और पेज you visited, यानी कि तीसरे प्रूफ के अंदर हमने एडवर्टाइजमेंट का फर्स्ट पेज देना है, चौथे प्रूफ के अंदर हमने एडवर्टाइजमेंट का सेकंड पेज देना है। ये आपको पता है किस तरह देना है। तो वीडियो कैसे लगी नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं। तो मिलते हैं हम किस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।